आज आपको इस वीडियो के माध्यम से दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप की रचना करनी आपको बताई जाएगी। Conical projection two standard parallel. इसमें एक उदाहरण दिया गया है। इस शंकु का जो विस्तार है 10 डिग्री नॉर्थ से 80 डिग्री नॉर्थ तक है और 60 डिग्री वेस्ट से पश्चिम से 60 डिग्री ईस्ट तक विस्तार है और इसमें अंतराल अक्षांश और देशांतर रेखाओं के मध्य अंतराल है 10 डिग्री का और आरएफ आपके सामने दे रखी है एक अनुपात एक सौ पच्चीस करोड़। मैं इस प्रश्न को आलेखी विधि यानी ग्राफिकल मेथड के द्वारा बताऊंगा। यदि आपको गणितीय विधि के द्वारा इस प्रश्न को समझना है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स कीजिए, तो मैं उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तो आज हम इस प्रश्न को आलेखी विधि द्वारा हल करते हैं। पहले हल के इसमें जो लघुकृत पृथ्वी के गोले का अर्धव्यास, जिसको आर से इंगित कर रहा हूं, जो प्रश्न में ये पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास यानी त्रिज्या है और जो प्रश्न में दी गई है जो हर है ना एक अनुपात 125 करोड़, तो ये हर है उसका मैंने नीचे लिखा है और इसको कैलकुलेट करने पर 5.08 सेंटीमीटर आया है। अब इस स्केल की सहायता से 5.08 सेमी की एक लाइन खींचते हैं। मैंने 5.08 की लाइन खींच ली है और मैंने इसका नाम दे दिया है ओ और बी। अब चांदे की सहायता से इसके कोण बना लें। अंतराल दिया है 10 डिग्री का, तो 10 डिग्री को चिन्हित कर दें। मानक अक्षांश दिए हुए हैं, देखिए मानक अक्षांश 40 डिग्री व 60 डिग्री दिए हुए हैं, तो आप 40 डिग्री पर चिन्हित कीजिए और दूसरा आपको चिन्हित करना है 60 डिग्री पर यहाँ, और आपको 90 डिग्री पर भी चिन्हित कर देना है। अब प्रकार को खोलना है।
ये प्रकार है, इसको इतना खोलना है और आपको एक वर्त अर्ध चतुर्थ एक क्वार्टर यानी एक चतुर्थांश बनाना है। इस प्रकार आपको एक चतुर्थांश का निर्माण करना है और इसकी लाइनें मिला दीजिएगा इस प्रकार। आप पेंसिल से करना, मैं आपको स्पष्टतया दिखाई दे इसलिए मैं इसका यूज कर रहा हूँ। जो बोल्ड पेन है, ब्लैक पेन है, इसमें गलती होने की संभावना रहती है। आप पेंसिल से इसको बनाना है। इस प्रकार लाइनें खींच दें और इसको नामांकित कर दें, या ए अंकित कर दें, या बी आ गया, सी, डी और यहाँ दस डिग्री वाला ई अंकित कर दें और इसकी मध्य दूरी है वो लिख दें। ये आधार चित्र बन गया। अब मैं दूसरा आधार चित्र बना रहा हूं। आप एक कोई भी लाइन खींच दीजिएगा। ये आधार दूसरा आधार चित्र है, इसके सिरे पर पी लिख दीजिएगा। अब प्रकार की सहायता से, इससे पहले एक चीज और भूल गया था, प्रकार को जो अंतराल है उसके बराबर खोलिए। अंतराल दस डिग्री का है तो बी और ई के जितना प्रकार खोलना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इतना मैंने प्रकार खोल लिया है। अब ओ को केंद्र मानते हुए, जो ओ है उसको केंद्र मानते हुए चतुर्थांश बनाना है इस प्रकार। और आपको ध्यान ओ और सी को ध्यान से देखिए, ये यहाँ जो काट रहा है यहाँ एक बिंदु अंकित कीजिए एफ, और ऊपर वाले ओ और जो डी है उसको काट रहा है वहां लिख दिए जी, लिख दिया। और इस पर आपको लंब डालना है एफ के ऊपर और जी पर लंब डालना है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार। इसी प्रकार ये एफ आई हो जाएगा और दूसरा हो जाएगा जी से लंब डालेंगे, जी से लंब डालना इस प्रकार।
ये जी और ये हो जाएगा एच। इस प्रकार आपको आधार चित्र बनाना है और ये फिर एक लाइन खींचनी है। लाइन खींचने के बाद क्या करना है आपको कि प्रकार को खोलना है एफ और आई जितना, एफ और आई जितना आपको प्रकार खोलना है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे एफ और आई जितना प्रकार खोलना है। जो दूसरा आधार चित्र है उसमें कहीं भी आप इसका एक चाप मारना है, ठीक है, और उसके स्केल रखकर आप एक लाइन ड्रॉ करनी है जितना आपने चाप मारा है। ये सी डैश लिख दीजिएगा और इसको लिख दीजिएगा आई डैश। इसी प्रकार आपको एक प्रकार और पुनः खोलना है जी और एच जितना। आप देख पा रहे होंगे मैंने जी और जितना, जी और एच जितना प्रकार खोला है। उससे पहले, उससे पहले जो इनका अंतराल है उतना प्रकार खोल लीजिएगा, सी और डी, सी और डी जितना, सी और डी जितना, जी जितना प्रकार खोलना है आपको। इस रेखा पर एक चाप मारना है इस प्रकार। उसके बाद आपको खोलना है जी और एच जितना प्रकार खोलना है। खोल लिया है और इसको आप बिंदु मान सकते हैं डी डैश, और डी डैश से आपको एक चाप मारना है इस प्रकार, और इस पर आप एक लाइन खींचनी है। मैं इस अभी खींच देता हूं। यह लाइन होगी एच डैश। अब आपको क्या करना है, आई डैश और एच डैश इस प्रकार आपको मिलानी है और एक लाइन ड्रा करनी है इस प्रकार। तो ये आधार चित्र बन जाएगा। तो इसमें दो मानक अक्षांश जो शंकु प्रक्षेप है इसमें दो आधार चित्र बनाने होंगे। इसी के आधार पर हम शंकु प्रक्षेप की रचना करेंगे। अब शंकु प्रक्षेप बनाने के लिए थोड़ी जगह छोड़कर, क्योंकि इस पर हेडिंग लिखना होगा, और एक लाइन खींच दीजिएगा सीधी इस प्रकार, और इसको आप पी पोलर यानी कि केंद्र मान सकते हो। अब मानक अक्षांश आपको बनाने हैं, तो इसके लिए जो आधार चित्र है ना, ये इसका यूज कीजिए। जो केंद्र दे रखा है आप देख पा रहे हैं, पी से डी डैश तक आपको ये प्रकार खोलना है, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे।
इस प्रकार इतना खोलना है। अब जो मेन चित्र है इसमें आपको ये केंद्र मानते हुए पी को और अक्षांश वृत्त की रचना करनी है इस प्रकार। ये हो जाएगा साठ डिग्री जो मानक अक्षांश है वो आ जाएगा। हमने दो मानक अक्षांश लिए थे ना साठ डिग्री, और चालीस की रचना इससे करेंगे। प्रकार को ये आपके सामने ही मैं पी पर रखकर और यहाँ तक खोल रहा हूँ, आई तक खोल रहा हूँ, खोल लिया और यहाँ रचना करनी है। पी को केंद्र मानकर इस प्रकार आपको वृत्त अक्षांश वृत्त की रचना करनी है। ये इंगित करेगा चालीस डिग्री मानक अक्षांश को। अब आपको अंतराल याद होगा क्वेश्चन में अंतराल कितना था, दस दस डिग्री का था। ये देखिए, तो दस डिग्री के अंतराल को बनाने के लिए आपको इस प्रकार बी और ई तक प्रकार खोलना होगा। ये आधार चित्रण है, ये इसका यूज करना होगा। मेरा प्रकार आप देख पा रहे होंगे, पी और ई तक खुला हुआ है। इस प्रकार आपको खोलना होगा। दोनों मानक अक्षांश के बीच भी आपको विभाजित करना है। यह दस दस हो जाएगा, पूरा पूरा आ जाएगा। अब इसके वृत्त बनाने हैं तो पी को केंद्र मानकर वृत्त बनाने हैं इस प्रकार। ये अस्सी डिग्री वाला वृत्त पहले बना दें इस प्रकार, ये अस्सी का हो गया। उससे आगे आपको सत्तर वाला बना दें, अक्षांश वृत्त बनाने इस प्रकार। ये साठ वाला बना है, अब पचास वाला बना दें इस प्रकार। ये पचास वाला बन गया, चालीस वाला ऑलरेडी बना हुआ है। इस प्रकार सभी अक्षांश वृत्त है उसकी रचना कर देवें। तत्पश्चात आपको देशांतर रेखाओं के लिए वर्त चाप काटने होंगे मानक अक्षांश पर। अक्षांश रेखाओं के अंकन के लिए आपको जो आधार चित्र है इसमें ये डी डैश और एस डैश जितना प्रकार खोलना है मैंने बराबर खोल लिया है, आप देख सकते हो आप इस प्रकार। और आपको इनमें कंफ्यूज नहीं होना, देखो मैंने इसलिए लिखा है साठ डिग्री, साठ डिग्री जो अक्षांश वृत्त है उसका आप इस पर दस अंतराल अंतराल दस दस का दे रखे हैं, इसलिए दस दस के चाप मारने कितने विस्तार इसका ईस्ट में है साठ डिग्री तक, तो ये हो जाएगा दस डिग्री, बीस डिग्री, ये साठ डिग्री ये ईस्ट में हो जाएगा। इसी प्रकार आपको वेस्ट, वेस्ट में भी, पश्चिम में भी दस, बीस, तीस, चालीस, पचास और साठ। इसी प्रकार आप चालीस डिग्री वाले पर प्रकार खोलना है, यहाँ से यहाँ तक इतना प्रकार खोल लीजिएगा, बराबर खोल लीजिएगा, इसमें गलत होने की संभावना है। इस प्रकार आप खोल सकते हैं। यहाँ भी आपको चाप मारने होंगे दस, बीस, ये चालीस पर मारना, पहले लिख लेना नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी इसमें। इस प्रकार आप चाप दोनों तरफ चाप मार दें। फिर देशांतर की रचना कीजिएगा। मैं पश्चिम से चालू कर रहा हूँ, देखो दो बिंदु, ये चालीस वाला और साठ वाला, और इसको सही कीजिएगा तो आपको अपने आप ही सही होगा ना, ये अपने आप ही पी पर मिलता हुआ प्रतीत होगा इस प्रकार। तो इस प्रकार आप एकदम सीधी लाइन धीरे धीरे मिला दीजिएगा। तो कम है, कम ज़्यादा रह गया तो वापिस प्रकार से चाप बना सकते हैं। इस प्रकार आपको सभी लाइनों को मिलाना है, बहुत ही सावधानी से मिलाना है, एक एक करके। इस प्रकार सभी को आराम से बड़ी सावधानी से मिलाना है। तो ये पश्चिमी देशांतर की लाइनें खींच दी। अब पूर्वी देशांतर की लाइनें ड्रॉ करते हैं।
ये मैंने जियोग्राफिक ग्राफिकल मेथड से बनाया है। यदि आप मैथमेटिकल मेथड से बनाना चाहते हैं, वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, उसके लिए भी वीडियो आपके साम-, सामने जल्दी बना दिया जाएगा। इस प्रकार आप दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप है वो बना सकते हैं, conical projection with the two standard parallel. अब इसमें आप नामांकन कर दीजिएगा जो मैं कर रहा हूँ, दस डिग्री, बीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पचास डिग्री, साठ डिग्री, सत्तर डिग्री, अस्सी डिग्री। क्वेश्चन में आप देख लीजिएगा, विस्तार यह दस डिग्री नॉर्थ से अस्सी डिग्री नॉर्थ तक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया है अक्षांशीय विस्तार। अब देशांतरीय विस्तार है तो इसमें ये जीरो डिग्री है, ये दस डिग्री हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस, पचास डिग्री और साठ डिग्री। तो ये विस्तार है ईस्ट में, पूर्व में। इसी प्रकार वेस्ट में भी लिख देंगे, चालीस डिग्री, यहाँ हो जाएगा पचास डिग्री और साठ डिग्री, और यहाँ लिख दीजिएगा वेस्ट। इसी प्रकार यहाँ लिख दीजिएगा दस डिग्री, बीस डिग्री, ये अस्सी डिग्री। तो इस प्रकार ये आपके सामने शंकु प्रक्षेप तैयार है। इसमें दो मानक अक्षांश है वो लिख दीजिएगा। ये चालीस डिग्री मानक अक्षांश था, स्टैंडर्ड पैरेलल यहाँ लिख दिया। इसी प्रकार हम साठ पर भी लिख देंगे। इसका नामांकन कर दिया है। लगते हाथ इसकी विशेषता भी बता दी जाए, दो मानक अक्षांश पर मापनी शुद्ध होती है, परंतु अन्य अक्षांश वर्तुल पर मापनी शुद्ध नहीं होती है। दूसरा विशेषता बता रहा हूं, दो मानक अक्षांश होने के कारण यह प्रक्षेप एक मानक अक्षांश प्रक्षेप की तुलना में अधिक शुद्धता रखता है। तीसरी, सभी देशांतर रेखाओं पर मापनी शुद्ध होती है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। चौथा, सभी अक्षांश व देशांतर एक दूसरे को समकोण पर काट रही है। पांचवा, इस प्रक्षेप पर समस्त संसार का चित्र नहीं बनाया जा सकता। लास्ट, इस प्रक्षेप में ध्रुव एक चाप द्वारा प्रकट होता है।
अतः ध्रुव प्रदेश के मानचित्र बनाने के लिए इसका उपयोग नहीं, उपयोगी नहीं है। अब इसका उपयोग ही बता दें। मानक अक्षांश से दूरी बढ़ने के साथ साथ सभी क्षेत्रों की आकृति तथा क्षेत्रफल में विकृति या त्रुटि आने लगती है। अतः यह अधिक अक्षांशीय विस्तार के देशों के मानचित्र इस प्रक्षेप पर नहीं बनाए जाते। जो मानचित्र में यूरोप, ऑस्ट्रेलिया के अलग-अलग देश अथवा राज्य के मानचित्र बनाने के लिए यह प्रक्षेप बहुत ही यूजफुल है, उपयोगी है। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही हमारे जो मनोबल है उसका इस, उसका स्तर है हाई करते हैं, लेवल अप करते हैं। इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो साथियों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे भी वो लाभ उठा सकें। और अगला प्रक्षेप कौन सा बनाएं इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दीजिएगा। वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने बहुत बहुमूल्य समय हमें दिया। इस प्रक्षेप को देखने के लिए हमारा मनोबल बढ़ाया, इसके लिए बहुत बहुत पुनः धन्यवाद।